दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कमाल का बनने वाला है। अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर व्हाट्सअप को रखे हो, व्हाट्सअप का यूज करते हो, तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल बनेगी, क्योंकि आज मैं आपको व्हाट्सअप की एक ऐसी खतरनाक ट्रिक बताऊंगा जो कि 2022 की बिल्कुल नई ट्रिक है, बिल्कुल नया फीचर है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर व्हाट्सअप चलाते हो, देखिए दोस्तों व्हाट्सअप तो हर कोई चलाता है, यहाँ पर मैं भी व्हाट्सअप का यूज़ करता हूँ और आप भी व्हाट्सअप का यूज़ करते होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 2018 भी निकल गया, 2019 भी निकल गया, 2020 भी निकल गया और नया साल आ चुका है 2022। लेकिन यहाँ पर व्हाट्सअप के अंदर एक नया फीचर नहीं ऐड हुआ है जो कि बहुत ज़रूरी आपके लिए हो सकता है। यहाँ पर मैं आपको उसी फीचर के बारे में बताऊंगा, इसी फीचर की बात कर रहा हूँ, बहुत ही खतरनाक है। इसको देख करके आपके दोस्त बिल्कुल चौंक जाएंगे, आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपके फ्रेंड्स होते हैं कुछ इस तरह से और आप लोग इनसे बातें भी करते हो, यहाँ पर मैं भी बातें करता हूँ, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जिनसे आप चैट करते हो और यहाँ पर आप लोग इस तरह से क्लिक करते हो तो उनका चैट खुल जाता है इस तरह से, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो चैट ओपन हो गया। यहाँ पर आप लोग चैट को रीड कर लेते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आपका व्हाट्सअप कोई भी ओपन करता है, मान लो आपका फ्रेंड आपका मोबाइल फ़ोन लेता है और आपके व्हाट्सअप को ओपन करता है और आपके आप जिससे भी बातें करते हो चैट ओपन करता है और रीड करना स्टार्ट कर देता है, लेकिन आप ऐसा नहीं चाहते हो। यहाँ पर मैं दूसरी वाली चैट को ओपन करता हूँ, यहाँ पर आप लोग देखना, ठीक है। ये वाले चैट के अंदर मैंने एक ऐसा मैजिक ट्रिक लगा रखा है, यहाँ पर मैं जैसे ओपन करता हूँ ना तो एक जादू होने वाला है, आप लोग खुद देखना, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो मैंने ओपन किया, देख सकते हो ये चैट ओपन नहीं हो रहा है। यहाँ पर मेरे से एक पासकोड मांग रहा है, ठीक है, यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है। यहाँ पर अगर मैं कोई भी गलत पासवर्ड दूंगा तो यहाँ पर ये नहीं खुलेगा। और यहाँ पर जो मैंने पासवर्ड सेट किया हुआ था, अगर मैं यहाँ पर वही पासवर्ड डालूंगा तो ये खुल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने वन टू थ्री फोर डाला था, जैसे मैंने वन टू थ्री फोर डाला तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर ये चैट ओपन हो गई है। आप भी कुछ इस तरह से किसी एक चैट पर लॉक लगा सकते हो या फिर आप जिसमें भी लॉक लगाना चाहते हो उसमें लगा सकते हो। आप सारे चैट्स पे पर भी लॉक लगा सकते हो और कोई भी आपका चैट रीड नहीं कर पाएगा, ठीक है। आप अपनी privacy को हाइड कर सकते हो। तो अगर आप भी यह ट्रिक अपने व्हाट्सएप के अंदर लगाना चाहते हो, अप्लाई करना चाहते हो, जो बहुत ही कमाल की है, तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर एक ऐप डाउनलोड करना है। इस ऐप को आप लोग कैसे और कहाँ से डाउनलोड करोगे वो मैं आपको वीडियो के आगे बता दूंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ।
लेकिन दोस्तों
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप भी अपने व्हाट्सएप के अंदर इस ट्रिक को लगाना चाहते हो तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो। लाइक करने के बाद इस रेड वाले बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर दो। इतना काम करने के बाद आपको कमेंट सेक्शन में आना है। कमेंट सेक्शन में आने के बाद यहाँ पर आप लोग अपना फीडबैक दे सकते हो। यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो नाइस वीडियो, जो भी आप लोग लिखना चाहते हो यहाँ पर कमेंट कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग इस ट्रिक को अपने व्हाट्सएप के अंदर कैसे लगाओगे, कैसे अप्लाई करोगे। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर एक ऐप डाउनलोड करना है। इस ऐप को कैसे आप लोग डाउनलोड करोगे, नाम क्या है वो मैं आपको वीडियो के आगे बता दूंगा।
ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको ऐप को ओपन करना है कुछ इस तरह से, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। ऐप को जैसे ही आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर जैसे पहली बार ओपन करोगे, यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए one two three four create कर लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इतना पासवर्ड रखने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, आप सभी के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को आप मिलेगा। यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी की परमिशन को अलाउ करना पड़ेगा। एक्सेसिबिलिटी की परमिशन अलाउ करने के लिए यहाँ पर आपको टिक करना है, उसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग ओपन हो जाएगा, आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको इस ऐप का नाम देखने को मिल जाएगा, व्हाट्सएप चैट लॉकर, आपको इस पर क्लिक करना है। इतना काम करने के बाद आपको इस वाले परमिशन को अलाउ करना है, ओके के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से बैक आ जाना है। जैसे आप लोग बैक आते हो तो एप्लीकेशन आप सभी के सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। यहाँ पर आपको प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग जिस भी चैट पर लॉक लगाना चाहते हो उस चैट को सेलेक्ट करके लॉक लगा सकते हो। यहाँ पर मैंने जैसे कि आपको पहले भी, भी दिखाया था, यहाँ पर मैंने इस चैट पे लॉक नहीं लगाया हुआ था। चलिए यहाँ पर मैं इस चैट पे लॉक लगा के आपको दिखाता हूँ। इस पर आपको एक बार टिक करना है। जैसे आप लोग सेलेक्ट करते हो तो ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर मैं इसको लॉक कर देता हूँ कुछ इस तरह से, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने इसको लॉक कर दिया। उसके बाद आपको बैक आना है, व्हाट्सअप में चले जाना है। व्हाट्सअप में जाने के बाद मैं इस चैट को वापस से ओपन करके दिखाता हूँ और यहाँ पर आप लोग लाइव देखना कि ये चैट जैसे मैं ओपन करूँगा तो यहाँ पर लॉक मेरे से मांगेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैंने इस चैट को ओपन किया, देख सकते हो यहाँ पर लॉक मांग रहा है। यहाँ पर अगर मैं कुछ भी गलत पासवर्ड डालता हूँ तो यहाँ पर ये ओपन नहीं होगा। इसको ओपन करने के लिए मेरे को यहाँ पर सही पासवर्ड डालना होगा। तो यहाँ पर मैंने वन टू थ्री फोर पासवर्ड को क्रिएट किया था। जैसे मैंने ये पासवर्ड डाला तो देख सकते हो ये चैट पूरी तरीके से ओपन हो गया है। इस तरह से आप लोग जिस भी चैट पर लॉक लगाना चाहते हो इस एप्लीकेशन की मदद से बड़े ही आसानी से लगा सकते हो। इस एप्लीकेशन का नाम है व्हाट्सएप चैट लॉकर। इस एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कैसे करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए जो आप वीडियो देख रहे हो आपको उसके टाइटल पे क्लिक करना है। टाइटल पे क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस ऐप का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करके आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। Bye bye.